हेलो फ्रेंड्स विल्कम टु मैं चैनल आज हम आप लोगों को चैप्टर 11 एफिल टावर के बारे में बताएंगे कहानी आप लोग खुद से भी पढ़िएगा हम मोटा मोटी इसका आर्थ बता देते हैं पेरिश फ्रांस की राजधानी है पेरिश में सीन नदी के किनारे इस्थित है यहां देखिए सीन नदी के किनारे इस्थित है 300 मीटर ऊची है इसमें 73 सो टन सुद्ध लोहे की बने है सुद्ध लोहा इसमें कितना लगा है तो 73 सो टन यह 31 मार्च 1889 में बन कर तयार हो गया इसके बनने में दो साल दो महीना दो दिन लगा अश्चर्ज की बात है कि इसके लोहे और दिल्ली के कुतुक मिनार में लगे लोहे एक जैसा है सुद्ध लोहे का है जिसमें सर्दी बरसात गर्मी जेल के भी आज तक इसमें जंग नहीं लगा एफिल टावर का नाम पेरिस के फ्रांसिसी इंजिनियर एलेकजेंडर गुस्ताव एफिल के नाम पर परा था इनका नाम इंजिनियर के नाम पर परा है इसमें देखिए यहां चार मोटे मोटे पायो पर ये ख़रा है इसके बीच से ये सरक जाती है कितना सुन्दर लग रहा है एफिल टावर इसकी तीसरी मंजील बड़े अनूठे हैं इससे पूरे पेरिस दिखाई देता है खुब सुन्दर द्रिस से दिखाई पड़ता है इसके तीसरी मंजील से और इतनी उचाई से देखने पर सीन नदी जिसके किनारे पर इस्ती तैसीन नदी एक नीले रंके पकडंडी जैसे दिखाई परते हैं और यह 900 वर्ग मीटर में भूमी पर बना हुआ है तो आपको मुटा मुटी इसका अर्थ हम बता दिये आप पढ़िएगा अपने से और अच्छा से समझिएगा इतना दिर हम पर हैंगे तो ज्यादा हो जाएगा अर्थ इसका बता दिये हम मुटा मुटी अब इसका कोश्चन एंसर बड़ी अच्छी कहानी है आप लोग खुप पर जिये इसके बारे में जितना गन्ना का हम बता दिये और इसका ये सब्दार्थ है देखिए इस सब्दार्थ है कोश्चन एंसर है कहानी पर अपने आप कोश्चन एंसर आपको आ जाएगा ये टिक लगाने वाला है इसमें थोड़ा ज्यादा कोश्चन है हम आपको ये कोश्चन सब बता दिये हैं देखिए यहां लिख दिये हैं वाक्य बनाना है और कोई दिक्कत हो तो आप इसे कुछ से कहानी पढ़िएगा और अर्थ समझ कर लिखिए जहां दिक्कत हो ये बुक से question देखिएगा और मेरा वीडियो भी देखिएगा मिलाइएगा तो सही-साई question answer बनाईएगा आपको कहानी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर किजिएगा thank you so much